हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों, Board Exam में हिंदी में हमेशा एक पत्र या आवेदन पत्र या प्रार्थना पत्र पूछा जाता है और आप लोग गलती कर बैठते हो। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर अभी मैं इस पत्र में जैसे विषय नहीं लिखूंगा, तो बच्चे कहेंगे सर हमारे टीचर तो विषय लिखवाते हैं। मैं आपको यहाँ पर रीजन भी बताता हूँ, क्योंकि आपके नंबर कट जाते हैं। आप लोग अपनी भाषा में लिख तो आते हो, लेकिन आपको चार में चार नहीं मिल पाते हैं, तीन ही अंक मिलते हैं। ऐसा क्यों, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप लोग यदि क्वेश्चन दिया है पत्र लिखने के लिए बच्चों, देखिए कि अपने मित्र कमलेश को बड़े भाई की शादी में आमंत्रित करने हेतु एक पत्र लिखना है। तो जब भी आपको पत्र लिखना हो अपने बड़े भाई के लिए, अपने दोस्त के लिए, अपने मम्मी के लिए, अपने बहन के लिए, मतलब जब रिलेटिव में यानी रिश्तेदार में आपको पत्र लिखना है, वहां पर विषय लिखने की जरूरत नहीं है। आपको एड्रेस लिखना है, कोई भी एड्रेस लिख दें, फेक एड्रेस लिख दें, कोई दिक्कत नहीं। फिर आप अपना जो भी कहानी है उसको लिख दें। लास्ट में आप हैं, यदि दोस्त को दे रहे हैं तो है ना, प्रिय मित्र नीचे लिख सकते हैं आपका दोस्त, या यदि आप अपने पिताजी को लिख रहे हैं तो आपका पुत्र, ठीक है, या कि ऐसा भी लिख सकते हैं अपने बड़े भाई को दे रहे हैं तो आपका छोटा भाई, ठीक, कुछ भी लिख सकते हैं। अभी मैं यहाँ पे बात करूंगा, बिल्कुल परेशान ना हो। तो विषय कब लिखना है, जब आपको किसी अधिकारी को देना हो, जैसे मान लीजिए एक हमारे पास संपादक महोदय हैं, उनको देना है, प्राचार्य जी को देना है, जिलाधीश महोदय को देना है, हमें सचिव महोदय को देना है, ग्रा-, ग्राम पंचायत के मान लीजिए सचिव हैं उनको देना है, सरपंच महोदय को देना है, तहसीलदार साहब को देना है। तो जब किसी अधिकारी को या किसी विशिष्ट पद पर तैनात व्यक्ति को देना हो तब हम वहां पर क्या लिखते हैं, विषय। लेकिन अभी जब हम अपने रिलेटिव में पत्र लिखते हैं बच्चों, तब वहां पर हमको विषय लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। अब आपको लिखते समय और किन-किन बातों को ध्यान में रखना है। जैसे आप लोग कॉपी मिलता है Board Exam में तो आप दो लाइन खींच लो, यदि लाइन नहीं है तो दो लाइन खींच लो। इसके पीछे रीजन ये है कि ये दो लाइन के बीचों बीच लिखना है, तो आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। अब जैसे बच्चों ये प्रश्न क्रमांक आपका 16 है, तो उत्तर क्रमांक यहां पर मैंने 16 लिख दिया। सबसे ऊपर लिखना है जो पत्र लेखन है या आवेदन पत्र या प्रार्थना पत्र कुछ भी होगा, आपको उसको एक पेज में ही लिखना है। ध्यान में रखना बच्चों, एक पेज में लिखना है, वो भी आपको राइट साइड में। उत्तर क्रमांक लिखना है। अब यहां पर कोई एड्रेस नहीं दिया है, भाई आप किसी को तो दे रहे हैं ना, तो एड्रेस तो लिखना पड़ेगा। तो यहां पर आप कोई भी एड्रेस लिख सकते हो, जरूरी नहीं है। और हमेशा जब भी आपसे पत्र पूछा जाएगा तो कभी उसमें एड्रेस नहीं लिखा रहेगा, तो आप लिख सकते हो कि वार्ड क्रमांक 20, ठीक है, कॉलोनी सिविल लाइन, ठीक है, फिर आप लिख सकते हो जबलपुर, दिनांक आप कुछ भी डाल सकते हो। फिर यदि आप पिताजी को दे रहे हो तो परम पूज्य पिताजी, या कि मान लीजिए आप दोस्त को दे रहे हो तो प्रिय मित्र कमलेश, या कि माताजी को दे रहे हो तो परम पूज्य माताजी, ठीक है, इस तरीके से आपको लिखना है।
तो यहाँ पर जैसे मैंने एड्रेस अपने मन से लिख दिया है, पेपर में कुछ एड्रेस दिया नहीं है, आपको अपने मन से लिखना है कि वार्ड नंबर 20, सिविल लाइन, जबलपुर, मध्य प्रदेश, दिनांक। आप कोई भी एड्रेस लिखेंगे आपके नंबर नहीं कटेंगे, ध्यान रखना। अब जब यहां पे बात आती है अगले स्टेप में, जैसे आपका देखिए ये लाइन था बच्चों, और एकदम लाइन और मैं जहां से लिखा हूं एकदम बराबर गैप है, ऊपर से नीचे तक लिखूंगा बराबर गैप रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। फिर इसी के नीचे प्रिय मित्र कमलेश, प्रिय मित्र कमलेश। अब बच्चों आगे नहीं लिखना, इसी के नीचे से लिखो। अब देखिए जब भी आप लोग अपने मां को दें, मतलब पत्र, या भाई को दें, बहन को दें, दोस्त को दें, किसी को दें, तो सबसे पहले आप ये बताइए कि मैं यह बताते हुए अत्यंत खुश हूं कि हमारे घर में मतलब सब कुछ ठीक चल रहा है और यही उम्मीद करते हैं कि आपके घर में सब कुछ ठीक होगा। यानी मैं यहाँ स्वस्थ हूँ, कुशल मंगल हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी सब लोग कुशल मंगल होंगे, आपके परिवार भी कुशल मंगल। जैसे दोस्त को दे रहे हो तो आप लिख सकते हो कि मैं यहाँ स्वस्थ हूँ, कुशल मंगल हूँ और आशा करता हूँ कि तुम भी सकुशल होगे। फिर जैसे आपको बच्चों अपने बड़े भाई की शादी के लिए आमंत्रण देना है तो आपको क्या बताना पड़ेगा, यह मुझे अत्यंत हर्ष हो रहा है सूचित करते हुए कि मेरे बड़े भाई की शादी कब हो रही है। मान लीजिए 2024 चल रहा है तो 2024 में लिख दो कि 2024 में संपन्न हो रहा है। कार्यक्रम कब से होगा, जैसे मान लीजिए आपका मार्च में कार्यक्रम है तो मार्च में बता दो इस दिन से कार्यक्रम होगा और सब सपरिवार आपको मैं आमंत्रित करता हूं। और यह भी लिखना है कि यदि आप उपस्थित होगे तो मुझे इस कार्यक्रम में और अच्छा लगेगा, आनंद लगेगा और मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूंगा। मतलब जब तुम आओगे भैया तो हमारा कार्यक्रम और सफल होगा, ये बताया रहा हूं। अब जैसे मान लीजिए आप अपने पिताजी को दे रहे हैं किसी चीज को तैयारी करते समय, तो भाई आप बताओगे मैं स्वस्थ और कुशल हूं, आशा करता हूं कि आप लोग भी सब सकुशल होंगे। मैं बताना चाहता हूं पा-, पापा जी कि मेरा परीक्षा जल्दी शुरू होने वाला है। भाई कुछ तो बताओगे ना जानकारी देने के लिए। इस समय मेरे साला की पढ़ाई भी समाप्त हो चुकी है, इस समय रिवीजन कर रहा हूं और अच्छे तरीके से मेहनत कर रहा हूं। आपको विश्व-, विश्वास दिलाता हूं कि इस मेहनत से मैं प्रथम श्रेणी में जरूर जरूर आऊंगा और आपके उम्मीदों पर खरी उतरूंगा। ठीक है, ये अपने, अपने निजी भाव बताना है, बिल्कुल ऐसा नहीं कि किसी गाइड से उतार के ले आओ, ऐसा नहीं भाई। इसलिए तो मैं यहाँ पे एड्रेस अपना दिया। फिर आप लिख दिए क्वेश्चन के अनुसार। अब क्वेश्चन में जरूर ध्यान रखना कि नाम दे के रखा है कि नहीं। जैसे इसमें लिखा है कि अपने प्रिय मित्र कमलेश को देना है, तो यहां पर आप लिखोगे कि मैं कुशल हूं और ये बताना चाहता हूं कि मेरे बड़े भाई की शादी कब से कब किस तारीख को है। मान लीजिए पंद्रह जन, ए, पंद्रह मार्च को है, तो कार्यक्रम दो दिन पहले से शुरू होगा ना, तो इस दिन से कार्यक्रम हो रहा है। आप लोग सभी लोग आमंत्रित हैं। मैं चाहता हूं कि तुम और जल्दी आ जाओ, जिससे मुझे अच्छा लगेगा, यानी तुम्हारे उपस्थिति होने पर मुझे और अच्छा लगेगा। ठीक है, साथ में सभी दोस्तों के बीच खूब आनंद रहेगा, यानी आनंद लेंगे और आपको मैं प्रतीक्षा कर रहा हूं।
तो यहाँ पर देखिए बच्चों, मैंने कहा था कि लाइन और इसके बीच बिल्कुल गैपिंग नहीं रहेगा, बिल्कुल बराबर में रहेगा भाई, किसी में अधिक कम नहीं रहेगा। पीछे साइड कुछ भी हो, लाइन इसलिए खींच दिया हूं कि उससे बाहर नहीं जाना है। हम देखिए कैसे लिखे, हमारे यहाँ सभी लोग सकुशल हैं, आशा करता हूँ कि आपके घर में सभी लोग सकुशल होंगे। यह बताते हुए अत्यंत खुशी हो रही है कि मेरे बड़े भाई की शादी दिनांक पंद्रह, यहाँ पर तीन है मतलब आपका हो गया मार्च, पंद्रह मार्च 2024 को हो रहा है। कार्यक्रम तेरह तीन दो हज़ार चौबीस से ही आरंभ होगा, जिसमें आप सब परिवार आमंत्रित है। मैं चाहता हूं कि आप दो दिन पहले आ जाओ, जिससे मुझ, मुझसे क्या होगा, अच्छा लगेगा, दोस्तों के साथ खूब मस्ती करेंगे। और भी आपको लिखना है तो यहाँ पर लिख सकते हो कि मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूँगा, यानी मैं आपकी प्रतीक्षा करूँगा, जो भी लिखना है। फिर लास्ट में बच्चों यहाँ पर लिख दो कि तुम्हारा मित्र, ठीक है, तुम्हारा मित्र, ठीक, ऐसे यहाँ पर लिख दो, कुछ भी नाम लिख दो। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अखिलेश, क्या बच्चों, अखिलेश, ये लो तुम्हारा मित्र अखिलेश। और कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, इतना लिख दिए ना आपको नंबर बराबर मिल जाएंगे, ठीक। अब दोस्ती में एक चीज और, जैसे मैं यहाँ पर, हम हमेशा अपने दोस्तों को भी आप ही बोलते हैं, ठीक है, तुम नहीं बोलते हैं। आज तक का रिकॉर्ड है, आज तक का रिकॉर्ड है, मैं बता रहा हूं, मैं आप ही बोलता हूं, अपना अपना रिस्पेक्ट है। जैसे यहां पर तुम्हारा लिख दिया तो आप आपका मित्र, ये भी लिख सकते हो, आपका मित्र अखिलेश, ठीक है, आपका मित्र अखिलेश। ये आपके अपने ऊपर है कि आप किस भाषा में लिख रहे हैं, ठीक है। ऐसा भी इसके आगे लिख सकते हैं कि मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूंगा या मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा। तो फिर यहाँ पर यदि तुम तु, जैसे हर जगह आप लिख रहे हो तो यहाँ पर लिख देते आपका मित्र। यदि तुम शब्द यूज कर रहे हो, करते हैं ना कि भाई तुम शब्द कभी यूज कर सकते हैं, ठीक है, दोस्तों के बीच में अरे ओरे सब चलता है, है ना, अरे तोरे जिसको अपनी भाषा में बोल रहा हूँ, लेकिन मैं अपने दोस्तों के बीच में हमेशा आपकी भावना का प्रयोग किया है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो आपका मित्र, जिससे आपको नंबर मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। यदि आप मित्रों के साथ तुम बोल रहे हो तो तुम लिख सकते हो, लेकिन याद रखिए यदि आप अपने से बड़े को लिख रहे हैं, जैसे मान लीजिए पिताजी को, तो आपका पुत्र, यानी यदि बड़े भाई को लिख रहे हैं तो आपका भाई, ठीक है, आपका बहन, जो भी है। हो सकता है कि मान लीजिए ऐसा भी हो सकता है कि नाम दे देता कि आप एक मान लीजिए सुचित्रा कुमारी है, तो फिर बहन के अकॉर्डिंग लिखना पड़ता ना। और कभी-कभी ये बहन, ये सॉरी भाई की शादी के लिए है, कभी-कभी बहन के शादी के लिए भी आ जाता है। तो इसी तरीके से लिखना है बच्चों, ठीक है। याद रखिएगा जो आपका कॉपी रहेगा उसके राइट साइड ही लिखना है, इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। और चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। किस टॉपिक पर वीडियो जाए बताइएगा जरूर। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा और अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का, वहां से भी आप जुड़ सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।